और दर बोपाल से खबर जहां कुशा भाव ठाकरे हॉल में सरदार पटेल की ज्यनती पर कारिक्रम का आजन किया गया है राजिपाल मंगो भाई पटेल सीम शिवराज इसमें शामिल होंगे मंत्री डॉक्टर मोहने आदव और इंदर जिंग परमार भी इस कारिक्रम में मौझूद रहेंगे कारिक्रम इस्थल पर प्रदर्शनी भी लगाई जाएगी जिसमें सरदार पटेल के जीवन को लेकर मार्ग दर्शन किया जाएगा सरदार पटेल के चित्र पर पुषपर्टिक भी किये जाएगे आज उन्हें याद किया जाएगा तो आज सरदार पटेल की जुयनती है और इससे लेकर कारिक्रम आयोजित किये जाएगे कुछ अभाव ठाकरे हॉल में आज कार्यक्रिम कायोजिन किया जाएगा जिसमें मुख्यमंत्री शिवराग सिंग चुहान के साथ ही राजिपाल मंगो भाई पटील भी शामिल होगे बनाए जाती है एकता लोगों को एकता में बांधना और एकता दिवस के रूप में इसे दिन को मनाया जाता है एकदेश के सभी लोगों को बानने का काम किया जाता है सर्दार वल्लभाई पटेल के योगदान का सम्मान करने के लिए नैशनल यूनिटी डे मनाया जाता है और इसलिए आज कई कारिक्रम आजित किया जा रहे हैं जानकारी लेंगे दीपक दिवेदी फो नाइन पर जुड़ गये हैं दीपक सर्दार पटेल किया ज्वेंती और आज कई कारिक्रमों का आईजन किया जा रहा है जी जी आज का दिन जो है यूनिटी डिवस के रूपना मनाया जा रहा है और इस अउसर पर प्रदेश भर में अलग अलग जो भी भाग है सरकारी भाग हो अपनी होते तो यह कारिक्रम आज जीत कर रहें परंतु प्रदेश लेवल पर राज़धानी भौपाल में राजा भाव ठाके कन्वेंशन हौल में जो है आज शाम को प्रोग्राम होगा जिसमें राजपाल मंगु भाई पटेल जो हैं मुक्यत भी रहेंगे प्रदर्शनिया जो उनके जीवन से जुड़ी हुई सरदार वल्लपाई पटेल के जीवन से जुड़ी हुई यहां पर लगाई जाएगी जिसे देखने के लिए कई दर्शक जो है पहुचेंगे तो एक बड़ा कारिक्रम जो है आज राजा भाव ठाके कन्वेंशन हौल मे शुक्रिया दीपक जानकारी साधा करने के लिए तो सरदार वल्लपाई पटेल जीने लोह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है और देश को जोड़ने के लिए उनके किये गए प्रियासों का सम्मान आज किया जाएगा उनकी जुवनती आज है और ऐसे में कई तरह के कार करम आज आज के जाएंगे और हर साल 31 ओक्टोबर याने खिर सरदार भल्लपाई पटेल की जुवनती को नाशनल यूनिटी डे के रूप में मनाया जाता है